हेलो डियर लर्नर्स, एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन जो मैं कंसिस्टेंटली स्टूडेंट से सुनता हूं और बार-बार आ, ये एक ऐसा परसिस्टेंट प्रॉब्लम है जो आसानी से ख़त्म होता हुआ नहीं दिखाई देता, उसके बारे में ही मैं एक डिस्कशन लेकर आया हूं आपके सामने, जहां पर मैं आपको बेसिकली ये बताने वाला हूं कि अगर आपको एग्जामिनेशन में एक कंसर्न का सामना करना पड़ रहा है कि जब आप इंग्लिश के कंटेंट को पढ़ते हैं तो सबसे पहला जो पड़ाव होता है कि उसको कॉम्प्रिहेंड करने का या जो मीनिंग निकालने का जो हमें समझ में आए वो कहीं ना कहीं कमी रह जाती है उसमें, और मीनिंग जो है आपको वो क्लियर नहीं होता। तो आज का ये छोटा सा सेशन जो है इसी के लिए डिजाइन किया गया है ताकि मैं आपको कुछ ऐसी चीजें बता पाऊं। अगर आप बहुत सारी चीजें ट्राई कर चुके हैं लेकिन फिर भी आपकी जो अंग्रेजी को समझने की क्षमता है, रीड आउट करके अंडरस्टैंड करने की क्षमता है, एबिलिटी है, वो कहीं ना कहीं उसमें कमी रह रही है। तो आज के इस क्लास में ऐसे छोटे से हैक्स जो है मैं आपको बताने जा रहा हूं, जिसको अगर आप ट्राई करें और कंसिस्टेंटली ट्राई करें कुछ दिनों के लिए तो डेफिनेटली आपका जो कॉम्प्रिहेंशन है उसमें कहीं ना कहीं सुधार देखने के लिए मिलेगा। बेसिकली देखिए, हम जानते हैं कि जितने भी हमारे एग्जामिनेशंस हैं उनमें सबसे बड़ा चैलेंज जो इंग्लिश के सेक्शन में आता है वो reading comprehension ही होता है और उससे जुड़े हुए सवाल होते हैं, जैसे कि पैसेजेस हो गए, जैसे कि जंबल्ड सेंटेंसेस हो गए, जैसे कि सेंटेंस रीअरेंजमेंट्स हो गए, क्लोज टेस्ट हो गए, वर्ड स्वैप हो गए। तो ये सारे के सारे क्योंकि रीडिंग सेंट्रिक है और जब मीनिंग ही समझ में नहीं आएगा तो फिर आंसर कैसे करेंगे। तो थोड़ा सा हम यहाँ पर छोटा सा एक you know discussion करने जा रहे हैं, जरा समझिएगा कि क्या जो है हम आ, कर सकते हैं। बेसिकली देखिए, अगर आपने अपनी रीडिंग को सुधारने की कोशिश की है तो मैं गारंटी ले सकता हूं कि ये तीन सजेशंस आपको जरूर मिले होंगे। पहला सजेशन है, आपसे किसी ने जरूर कहा होगा कि अगर रीडिंग सुधारना है तो आपको नॉवेल्स पढ़ना चाहिए। हो सकता है शायद आपने ट्राई भी किया हो लेकिन शायद कुछ खास पल्ले ना पड़ा हो। दूसरा सजेशन जो सबसे कॉमन मिलता है वो है कि हम लोग द हिंदू न्यूज़पेपर के पीछे पड़े रहते हैं और कहते हैं द हिंदू पढ़ो, अपने आप अंग्रेजी बढ़िया हो जाएगी। द हिंदू, इसमें कोई डाउट नहीं, एक बेहतरीन न्यूज़पेपर है, लेकिन स्ट्रेट अवे द हिंदू पर, वो भी बिना किसी के सपोर्ट के कूद जाना, ये अपने मन में नेगेटिविटी पैदा करने के बराबर है। रीजन बीइंग कि जब हम इतनी कॉम्प्लेक्स चीज में कूदेंगे तो हमारा दिमाग भी हटेगा, हमारा मन भी हटेगा, हमारी इच्छा भी कम होगी, क्योंकि हमें वहां पर अंडरस्टैंडिंग में जो है सपोर्ट नहीं मिल रहा होगा, हमें मीनिंग क्लियर नहीं हो रहा होगा। एक दिन स्ट्रगल करेंगे, दो दिन करेंगे और फिर आखिरी में गिव अप कर देंगे। आप में से शायद बहुत सारे बच्चों ने जिन्होंने द हिंदू जो है वो पढ़ना शुरू किया था वो इसी कारण से छोड़ भी दिया होगा। तो अकेले स्टार्ट करना बिना सपोर्ट के थोड़ा सा चैलेंजिंग जो है साबित हो सकता है। तीसरा जो आपको सजेशन मिल रहा होगा वो है कि भैया डेली वोकैबुलरी की एक नोटबुक बना लो और इसको लिखो ऐसे, और धीरे धीरे आपकी वोकैब बढ़िया होगी और आपकी रीडिंग भी बढ़िया हो जाएगी।
ये कुछ इस तरीके से है कि एक समुद्र में से मैं चंद बाल्टियां, चंद, चंद you know buckets daily निकालता हूं इस उम्मीद में कि एक दिन समुद्र के बराबर जो है पानी फेच कर पाऊंगा। ऐसा नहीं होगा। लैंग्वेज एक बहुत ही वास्ट सब्जेक्ट है और इसको छोटे-छोटे इन क्रियाओं से बेहतर किया जा सकता है, लेकिन जिस स्पीड से ये बेहतर होंगी वो स्पीड जो है वो सफिशिएंट नहीं होगी। तो अगर आप ये तीनों चीज़ें कर चुके हैं और फिर भी आप निराश हैं कि भाई नहीं हो पा रहा, बन नहीं रही बात, तो मैं आपको कुछ ऐसे हैक्स देने जा रहा हूं जो मैंने खुद अपने स्टूडेंट्स पर ट्राई करके देखा है और कहीं ना कहीं उनको फायदा देखने के लिए मिला है। आप अगर ये कर रहे हैं, ये बुरे नहीं है, बढ़िया है, आपको अगर फायदा होता है आप जरूर करिए इनको। लेकिन अगर आप इन सबसे निराश हो चुके हैं तो आप कुछ छोटी-छोटी चीजें ट्राई करिएगा। देखिए सबसे पहले यहां पर आप देखिए, मैंने पीछे दो इमेजेस लगा रखी हैं। अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको यहां पर गैस्पिंग फॉर एयर लिखा हुआ है, इंग्लिश में है ये पूरा आर्टिकल, और बराबर में ही आपको सांस के लिए संघर्ष हिंदी में लिखा हुआ है। यानी जो आर्टिकल ये इंग्लिश में है, एग्जैक्ट सेम आर्टिकल यहां पर हिंदी में है। अब अगर आप जरा बैकड्रॉप में जाएं और समझें कि आप जब कुछ इंग्लिश का पढ़ते हैं तो सिर्फ इंग्लिश में पढ़कर मीनिंग क्यों नहीं क्लियर होता, उसका कारण है कि आप जो है या तो अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स नहीं समझ पाते, या फिर जिन शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा है वो क्लियर नहीं होता, या कभी-कभी पूरा टॉपिक ही नहीं क्लियर होता कि बात किस बारे में हो रही है। इमेजिन करिए एक ऐसी सिचुएशन कि पैसेज को स्टार्ट करने से पहले ही आपको यह बता दिया जाए कि पैसेज जो है इन इन चीजों के बारे में है, इन इन चीजों का जिक्र होगा। तो जब आप उसको पढ़ेंगे तो वो जो सपोर्ट आपको दिया गया है उस सपोर्ट से आपकी जो रीडिंग स्किल है, जो रीडिंग एबिलिटी है, वो धीरे-धीरे क्या होगी, अंडरस्टैंडिंग को बेटर करेगी। और बेटर करेगी तो आप अब जब पैसेज पढ़ेंगे तो आपको पहले के कंपैरिजन में बेहतर समझ में आएगा। तो पहला मेरा हैक यही है, मैंने कुछ स्टूडेंट्स पर इसको ट्राई भी किया है कि एक मैगजीन आती है इंडिया टुडे की, आपने नाम सुना होगा, उसके दोनों वर्जन्स आते हैं, हिंदी वर्जन भी आता है, इंग्लिश वर्जन भी आता है। आपको करंट लेने की जरूरत नहीं है, चार्जेबल रहती है। आप चाहें तो पुराने वर्जन्स उठा सकते हैं, आपका मकसद तो रीडिंग इंप्रूव करना है, तो आप सेम मंथ के पुराने वर्जन्स उठा लीजिए। सबसे पहले स्टेप में अगर आपको कॉम्प्रिहेंशन में वाकई में दिक्कत आती है तो स्टेप वन में आप पहले उसका हिंदी वर्जन पढ़ के देखिए एक बार। हिंदी वर्जन जब आप पढ़ेंगे तो आपको ये आइडिया होगा कि बात यार किस बारे में हो रही है, क्या टॉपिक है। और जब आप इंग्लिश में मूव करेंगे तो आपको अंडरस्टैंडिंग, जो शब्द आपको स्ट्रगल कर रहे थे, मान लीजिए यहां पर कोई एक शब्द आ गया लेकॉनिक, अब आप डायरेक्टली इंग्लिश में पढ़ रहे होंगे तो आपको इस लैकोनिक का मीनिंग कभी क्लियर नहीं होगा, लेकिन आप अगर यहां पर पढ़कर गए हैं हिंदी में तो आपके सामने जब लेकॉनिक आएगा तो आप इसको रिकॉल करेंगे, अच्छा ये पढ़ा था, अच्छा लेकॉनिक का मीनिंग ये हो सकता है, तो आप क्या कर पाएंगे, गेस कर पाएंगे। उसी तरह से मान लीजिए कोई वर्ड आ गया वॉल्यूबल, आपको पहली बार इंग्लिश में पढ़कर क्लियर नहीं होगा, लेकिन आप जब इसे पढ़कर आए हैं तो आपको क्लैरिटी बढ़िया मिलेगी। साथ में मान लीजिए कोई एक सेंटेंस लिखा है और इसको लिखने का जो स्ट्रक्चर है वो आपके समझ में नहीं आ रहा, काफी लंबा सा उसमें 30-40 शब्द हैं और जब आप पढ़ रहे हैं तो मीनिंग ही क्लियर नहीं हो रहा। अगर आप स्ट्रेट अवे इसमें जाएंगे और आप स्टार्टर हैं या आप बिगिनर हैं तो आपको इशू आएगा, लेकिन अगर आप यहां पर पहले पढ़ चुके हैं तो आपको पता है ये कॉम्प्लेक्स सी बात जो है ना, जो कही जा रही है वो ये बात है। तो ये क्या करेगा, आपको असिस्ट करेगा कहीं ना कहीं आपकी रीडिंग में। पहले शुरुआती दिनों में आप ऐसा करिए, मेरा मानना है कि अगर आप खुद को जीरो मानते हैं तो लगभग 30 मिनट डेली जो है इसको करिए और कोशिश करिए कि लगभग 25 से 30 दिनों तक, हमेशा नहीं करना ये काम, ये काम है हमें पहला पुश देना है, इसका मकसद है हमें जो फर्स्ट पुश मिलेगा वो यहां से मिलेगा। तो 25 से 30 सेकंड्स जो हैं, आप 25 से 30 दिन जो है आप इसको ट्राई कर सकते हैं। बाकी जो आप हिंदू कर रहे हैं वो करते रहिए, लेकिन 30 मिनट इसके लिए आप दीजिए एक्स्ट्रा, ठीक है। आप देखेंगे धीरे धीरे जो है आपकी अंडरस्टैंडिंग और बेहतर हो रही है, ठीक है। आप कभी ऐसे भी ट्राई करेंगे कि बिना इसको पढ़े ट्राई करेंगे तो आपको लगेगा यार पिछले दिनों के कंपैरिजन में बेटर है माहौल, बेटर है चीजें, ठीक है, और बेटर है अंडरस्टैंडिंग। पहला काम आपने ये करना है, जब आपको 25-30 दिन हो जाएं करते हुए तो इकट्ठे जो है द हिंदू पर आप जंप मत करिए। द हिंदू थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज में लिखा हुआ न्यूज़पेपर है, थोड़े से एनलाइटेंड माइंड्स यानी बहुत हाईली एजुकेटेड इंग्लिश कम्युनिकेटर्स के लिए है वो। तो इनिशियली हम उस स्टेज पर नहीं होते हैं और इस बात को स्वीकारने में कोई you know बुराई नहीं है। तो आप क्या कर सकते हैं, एक दूसरा न्यूज़पेपर है द टाइम्स ऑफ इंडिया, आपने जरूर नाम सुना होगा। कोई सेक्शन आपने नहीं पढ़ना, आप इसका पहला पेज जो फर्स्ट पेज होता है वो आप पढ़िए। फर्स्ट पेज जो है सबसे आसान भाषा में जो है वो लिखा होता है, आप इसको पढ़िए और याद रखिए जब आप इसको पढ़ रहे हो तो ऐसा मत करिएगा कि बीच-बीच में रुककर मीनिंग देख रहे हैं, अरे इसका मीनिंग क्या है, इसका मीनिंग क्या है, इसका मीनिंग क्या है। नहीं, आपने क्या करना है, एक हिस्से को शुरू से लेकर अंत तक पढ़ना है। अगर कुछ शब्द ऐसे आ रहे हैं जो आपको ट्रबल कर रहे हैं, चिंता की कोई बात नहीं है, आप बस पढ़िए। इससे क्या होगा, आपका फ्लो बनेगा, आपकी हैबिट जो है वो डेवलप होगी, आप कॉन्टिन्यूस चीजों को पढ़ना सीखेंगे। और जब आप एक बार पढ़ लें और पढ़ने के बाद आपको लगता है कि यार कुछ चीजें मुझे क्लियर नहीं हुई हैं, तब आप दोबारा से पैसेज में जाइए। इस बार आपने क्या करना है, वो जगह जहां पर आपको मीनिंग क्लियर नहीं है उस जगह को, अगर वो एक वर्ड है तो आप उसको डिक्शनरी में देख लीजिए, अगर वो एक वर्ड है तो उसको आप डिक्शनरी में देख लीजिए, और अगर वो फ्रेज है या सेंटेंस है तो देखिए आजकल गूगल ट्रांसलेटर हम सब यूज करते हैं, आप सबके पास फोन है, आप गूगल में ट्रांसलेटर ऑन करिए, सर्च करिए, गूगल ट्रांसलेट लिखेंगे, अपने आप दो बॉक्स खुल जाएंगे। जो इंग्लिश वाला सेक्शन है उसको कॉपी पेस्ट वहां पर कर दीजिए, नहीं तो लिख दीजिए, टाइप कर दीजिए, तो वो आपको हिंदी का जिस लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल है उसका मीनिंग दे देगा। तो ये जो प्रोसेस है इसको भी आप अगर 20-25 दिन करेंगे तो भी आपका जो ओवरऑल कम्युनिकेशन है यानी reading comprehension है वो बेहतर होगा। ठीक है, ये बेसिकली क्या करेंगे, ये आपको सपोर्ट सिस्टम बनेंगे, मतलब अकेले नहीं करना, सपोर्ट सिस्टम होना चाहिए। इसको करिए, फिर इसको करिए, और साथ में अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा लेकिन सर कंटेंट तो द हिंदू वाला आता है एग्जाम में, बिल्कुल आता है, क्या करेंगे उसके लिए आपके पास सोल्यूशन है कि जब सुबह मैं एडिटोरियल लगाता हूं, आप में से शायद बहुत बच्चे लगाते भी होंगे, जब मैं एडिटोरियल लगाता हूं सुबह तो इस बात का ध्यान रखता हूं कि क्लास में बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जो बिगिनर लेवल पर होंगे या जिनको कॉम्प्रिहेंशन में प्रॉब्लम होगी। तो जब मैं इलेबोरेट करता हूं इसको तो बहुत ही कंस्ट्रक्टिव वे में और बहुत ही आराम से करता हूं, जिससे कि हर बच्चा इसको समझ पाए। क्लास में फोकस वोकेबुलरी पर भी रहता है, ग्रामर पर भी रहता है, रीडिंग स्किल्स पर भी रहता है, और सबसे बड़ी बात कि आपके एग्जाम में जिस तरह से पैसेज पूछा जाता है एमसीक्यूज के साथ, मैं अकेला एक ऐसा I think YouTube पर चैनल है हमारा जहां पर एमसीक्यूज करवाए जाते हैं एग्जाम लेवल के, तो ये आपको कई सेगमेंट्स में आपको फायदा पहुंचाता है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप इन तीनों चीजों को क्यूमुलेटिवली यूज करिए, <clears throat> साथ में कंबाइन करके यूज करिए, अपना इसको भी करिए, इंडिया टुडे को भी करिए, उसके बाद टाइम्स ऑफ इंडिया को देखिए, तो आप महसूस करेंगे कि लगभग थर्टी डेज में आपके अंदर जबरदस्त जो है सुधार देखने के लिए मिलेगा। और ये मेरा experience, I have tried this on several people, not only in online mode but also in offline mode. और ऑफलाइन में तो आप सामने देख रहे होते हो और गेज कर रहे होते हो क्या इंप्रूवमेंट है, तो बहुत फायदा होता है। इसके अलावा अगर आपके बाकी कोई कंसर्न्स हैं, आप लैंग्वेज को पूरा ही सीखना चाहते हैं, जहां रीडिंग भी आपने सीखना है, आपने वोकैब भी सीखना है, आपने ग्रामर भी सीखना है, आपने सब सीखना है, तो उसके लिए देखिए हमारा बैंकर फाउंडेशन कोर्स है, जहां पर आपको 1499 में ये जो है मिल रहा है, प्री प्लस मेंस दोनों की तैयारी करवाते हैं। और ये जो बैंकर फाउंडेशन है ये इसके साथ फ्री मिलेगा आपको, इसके साथ ये फ्री मिल जाएगा। तो आपकी जितनी भी समस्याएं हैं, not only related to English but also related to all the examinations, ये सॉल्व हो जाएंगी। और अगर आपने सोचना है कि भैया मैं तो सब चाहिए मुझे, जो भी कोर्स आते हैं सबका एक्सेस मेरे पास होना चाहिए, तो इसके लिए आप Bank Mahavishwas Pack जो है ले सकते हैं। जितने भी एप्लीकेशन पर सारे बैचेस जो भी शुरू होंगे वो सब आपको यहां पर एक्सेस मिलेगा और आप इनको बेहतर तरीके से जो है देख पाएंगे। मेरे बैचेस भी बहुत जल्दी शुरू हो रहे हैं, मैं देख रहा हूं बहुत सारे बच्चे कंसिस्टेंटली you know सुबह के चैनल, सुबह लाइव चैट पर पूछते रहते हैं। तो आप याद रखिए कि इस बैच में जो फाउंडेशन बैच है इसमें मैं पढ़ाऊंगा, ऑब्वियस सी बात है, आपको यहाँ पर मेरा फोटो दिख रहा होगा। तो अगर आप लैंग्वेज उस तरीके से सीखना चाहते हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। बाकी रीडिंग को सुधारने के लिए ये जो मैंने आपको छोटे छोटे हैक्स बताए हैं इसको आप यूज करके देखिए। मुझे लगता है पर्सनली अगर हम कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो फायदा जरूर होता है ऐसी सारी चीज़ों से। होप आपको सेशन पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर करिएगा। थैंक यू वेरी मच और प्लीज़ अपना ध्यान रखिएगा।